अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम क्रिटिकल लिटरेसी से मुतल्लिक एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी को रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि उसकी लेसन प्लानिंग कैसे हो सकती है। आ, इस लेसन प्लानिंग का जो फॉर्मेट है और जिसको हमने इन डिटेल अभी डिस्कस करना है, वो बुनियादी तौर पे मैंने एक वेबसाइट से लिया है और वेबसाइट का नाम है टीचर्स गाइड और उसका लिंक इसके अंदर महफूज है, जिसको आप जाके गो थ्रू कर सकते हैं और इन डिटेल देख सकते हैं कि ये लेसन कैसा है। हमारे सामने जो कहानी है ये ट्रेडिशनल कहानी नहीं है, ये क्रिटिकली रिटन स्टोरी है। एक तो ये है कि आप कहानी को क्रिटिकली पढ़ें और कहानी को क्रिटिकली पढ़ने के लिए आपको खुद सोशल डायनामिक्स का पता होना ज़रूरी है कि तारीख़ में कमज़ोर और ताकतवर कौन रहा। जब हम क्रिटिकल लिटरेसी की बात करते हैं तो हम कमज़ोर और ताकतवर ही को लेके चलते हैं, यही हमारे मेन थीम होते हैं जिसमें हम देखते हैं। और फिर हम ये भी स्टडी करते हैं कि हमारी ज़बान कैसे कमज़ोर को कमज़ोर करती है, ताकतवर को ताकतवर करती है। सो, हमारे सामने जो इस वक्त कहानी है ये एक मॉडर्न कहानी है, दो हज़ार चौदह में लिखी गई है, गनिंग ने लिखी है और इस कहानी का नाम है a shelter in our car. और ये कहानी क्रिटिकल कहानी है, कहानी तो बच्चों के लिए है पर बहुत ही खूबसूरत कहानी लिखी गई है जो सोशल इश्यूज़ के ऊपर है। इस कहानी के अंदर हमारे पास एक कैरेक्टर है जिसका नाम है जीटी। जीटी और उसकी जो मदर हैं वो जमीका से हिजरत करके अमेरिका आती हैं और उनको किसी वजह से अमेरिका आना पड़ता है क्योंकि जीटी का जो जो वालिद होते हैं वो जमीका में फ़ौत हो जाते हैं और उनकी माँ रोज़गार को ढूंढने के लिए अमेरिका में एंटर हो जाती हैं। आ, क्योंकि उनके पास अच्छी जॉब नहीं होती और अभी वो अमेरिका में सेटल नहीं हुई होती, तो बुनियादी तौर पे वो एक रेफ्यूजी होती हैं और वो फोर्स्ड होती हैं कि वो अपनी ही गाड़ी में रहें क्योंकि उनके पास इतने पैसे ही नहीं होते कि वो किराए के लिए कोई घर ले सकें। सो, वो अपनी बेटी के साथ जिस गाड़ी को उन्होंने हायर किया होता है, जिस गाड़ी को आ, जिसको इस्तेमाल करती हैं वो नौकरी पर जाने के लिए, उसी को वो अपना घर बना लेते हैं और आ, दोनों उस गाड़ी के अंदर रहते होते हैं। आ, लेकिन जब दोनों गाड़ी में रहते हैं तो मुख्तलिफ़ किस्म के इश्यूज़ फेस करते हैं ये दोनों माँ बेटी, और वो इश्यूज़ क्या हैं आ, इस कहानी के अंदर वो डिस्कस किया गया है। हमारे माशरे के रवैये क्या होते हैं जब हमारे पास रेफ्यूजीज़ आते हैं, आ, उनके बारे में हमारे ओपिनियंस क्या होते हैं, हमारे पॉइंट ऑफ व्यूज़ क्या होते हैं, हम रेफ्यूजी को कैसे लेते हैं। ये बुनियादी तौर पे इसी तरह एक रेफ्यूजी फैमिली की स्टोरी है जिसमें एक माँ है और एक बेटी है। जीटा जो है वो अलबत्ता अपनी माँ के साथ बहुत अटैच है और वो सपोर्ट फील करती है, जिस तरह उसकी माँ उससे मोहब्बत करती है, आ, उसको सपोर्ट करती है और वो अपने आने वाले मसाइल को हल करती है। सो, हमारे सामने ये कहानी है और कहानी के हमारे पास दो तीन सीन है। इस सीन के अंदर जीटा की जो मदर हैं वो एक घर के बाहर हैं और उसके ऑनर से पूछ रही हैं कि मैंने सुना था कि घर रेंट पे अवेलेबल है।
तो क्या ये घर रेंट पे अवेलेबल है और मुझे मिल सकता है? तो घर का मालिक उन्हें कहता है कि ये घर हम सिर्फ उसी को देंगे जिसके पास परमानेंट जॉब हो और अच्छी तनख्वाह हो, हर महीने पैसे आते हों ताकि मुझे किराया दे सके, और ये कि उसके पास यूएस की रेजिडेंसी मौजूद हो। तो डेफिनेटली जीटा और उसकी मदर दोनों की दोनों डिसअपॉइंट हो जाती हैं और वो आगे जाती हैं। इसके अंदर आप देख रहे हैं कि पीछे से पुलिस की गाड़ी आ रही है और उसका सायरन सुनाई दे रहा है। जैसे ही उसका सायरन सुनाई देता है वो छोटी सी बच्ची डर जाती है सायरन सुन के, और आ, उसकी अम्मी उसे कहती हैं कि तुम जो कपड़े हैं उसके नीचे छुप जाओ। हम दोनों उन कपड़ों के नीचे छुप जाते हैं। दोनों कपड़ों के नीचे क्यों छुपती हैं? क्योंकि कहीं गाड़ी खड़ी होती है और गाड़ी ऐसी जगह पे खड़ी होती है जहाँ पार्किंग अलाउ नहीं है और रात का टाइम है। तो ये पुलिस से बचते होते हैं कि पुलिस उन्हें जगह जगह से इधर से उधर ना हिलाती रहे और उन्हें ये इलाका छोड़ने पे मजबूर ना करे कि आप यहाँ गाड़ी पार्क नहीं कर सकते। लेकिन फाइनली पुलिस वाला उनको पिकअप कर लेता है, देख लेता है, कैच कर लेता है और वो उन्हें ये कहता है कि आप यहाँ गाड़ी पार्क नहीं कर सकते और आप यहाँ गाड़ी में नहीं सो सकते। आम, जो मदर होती हैं वो उनको बताती हैं कि हम कोई क्रिमिनल्स तो नहीं हैं, हम कोई गलत काम तो नहीं कर रहे, पर हमारे पास पैसे नहीं हैं कि हम कोई अपार्टमेंट ख़रीद सकें और उसमें रह सकें। फाइनली जो उनकी बेटी होती है वो उन्हें आइडिया देती है कि हम इस इलाके से निकल जाते हैं, एक और इलाका है जहाँ होमलेस लोग रहते हैं और वहाँ पे पुलिस उनको आके नहीं पूछती या तंग नहीं करती, तो हम आज रात गाड़ी में वहाँ गुजार लेते हैं। सो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है और ये कहानी का एक छोटा सा हिस्सा है। इस पूरी कहानी को आप ज़रूर पढ़िएगा। अगर ये कहानी हम अपने स्टूडेंट्स को सुनाएं या पढ़ाएं तो हमारे क्या पर्पज़ और ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं। Critical Literacy डेवलप करने से मुतल्लिक भी और चीज़ों से मुतल्लिक भी हम स्टूडेंट से बात कर सकते हैं कि जो होमलेस लोग हैं बुनियादी तौर पे आ, उनके लिए हम कंपैशन डेवलप कर सकते हैं, एम्पैथी डेवलप कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनके लिए। हम ये बता सकते हैं कि आ, वो लोग जिनके घर नहीं होते आ, वो किस तरीके से रहते हैं सड़कों पे या किस तरीके से उन्हें पनाह ढूंढनी पड़ती है अपने बच्चों के साथ। आ, ये हम उनसे सवाल कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कि अगर आपके पास कोई भी जगह नहीं रहती रहने के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ महीनों के लिए, कुछ वक्त के लिए, तो वो तमाम लोग होमलेस लोग ही कहलाते हैं। आ, हम ये भी बता सकते हैं इसके अंदर कि बुनियादी तौर पे किसी फैमिली का अपनी गाड़ी में रहना आ, वो बिल्कुल इसी तरह है कि उनको कोई शेल्टर चाहिए बच्चों को, फैमिली को, इसलिए वो अपनी गाड़ी को इस्तेमाल करते हैं शेल्टर के तौर पे। आ, इस किस्म के भी सवालात किए जा सकते हैं, बच्चों को मकासद हो सकते हैं कि आ, जो होमलेस लोग हैं ये कोई बीमारी नहीं है, वो बुरे लोग नहीं हैं, वो डाकू नहीं हैं, वो चोर नहीं हैं, वो ऐसे लोग हैं जो किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं जिसकी वजह से उनके पास घर मौजूद नहीं है। आप सो उनके लिए अवेयरनेस पैदा की जा सके। और ये भी बताना मकसूद हो सकता है कि जब होमलेसनेस आती है, लोग घर से बेघर हो जाते हैं, तो उनके फाइनेंशियल क्राइसिस जो हैं वो उनका मेन फिगर मेन जो है इंडिकेटर होते हैं। उसके अलावा हम ये एम्फसाइज़ कर सकते हैं कि ये एक टेम्परेरी सिचुएशन है, जब लोग बेहतर हो जाते हैं फाइनेंशियली उन्हें कोई ना कोई घर मिल जाता है। सो ये कोई परमानेंट फीचर नहीं है। सो इन एम्स को सामने रखते हुए हम माशरे के आ, ऐसे लोगों को रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपनी कहानियों में, बच्चों को उनसे अवेयर कर सकते हैं, उनके बारे में एम्पैथी और सिंपैथी डेवलप कर सकते हैं, जिन्हें मोस्टली कहानियाँ स्पेशली बच्चों का जो लिटरेचर है वो इस्तेमाल नहीं करता।